हेलो दोस्तों, Drishti IAS के InFocus प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। आपको याद होगा कि 1980 के दशक की एक बात है जब राजीव गांधी ने कहा था कि केंद्र सरकार की तरफ से जनता को भेजा गया एक रुपया पूरा पूरी तरह से उन तक नहीं पहुंच पाता और लगभग पंद्रह पैसे ही जनता को मिल पाता है। इस बात के पीछे का जो सार है वो ये है कि इस बात से सरकारी मशीनरी में व्याप्त भ्रष्टाचार के बारे में पता चलता है और सरकारी मशीनरी के कार्य करने का एक तरीका समझ में आता है। हालांकि ये बात 1980 के दशक की हो सकती है, लेकिन वर्तमान समय तक आते आते इस प्रक्रिया में बहुत ज़्यादा सुधार की मांग की गई है और इस प्रक्रिया में सुधार के लिए कई सारे कार्यक्रम शुरू किए गए हैं। आज के इस प्रोग्राम में हम एक ऐसे ही कार्यक्रम पर चर्चा करेंगे जिसने इस प्रक्रिया में सुधार के लिए कई सारे पहलुओं को शामिल किया है। साथ ही जो सिविल सेवाएं या सिविल सेवकों की बात करें जो सरकार के लिए कार्य करते हैं, सरकार के द्वारा रणनीतियां बनाते हैं, सरकार के लिए कार्यक्रम तय करते हैं और उन कार्यक्रमों के कार्यान्वयन में भी उनका अहम योगदान होता है। तो किस तरह से यह मशीनरी लोक कल्याणकारी हो सकती है या फिर जनता के लिए कार्य कर सकती है, इसके लिए सरकार ने कुछ फ्रेमवर्क या फिर एक प्रोग्राम तय किया है जिससे इस मशीनरी को प्रशिक्षित किया जा सके। इस प्रोग्राम के बारे में हालांकि आप पहले सुन चुके होंगे, लेकिन आज हम इस पर एक बार फिर से चर्चा करेंगे। जो टॉपिक है वह है सिविल सेवाओं को कैसे बदल रहा है Mission Karmyogi. तो आप में से कई लोग जहां तक इसके बारे में पढ़ चुके होंगे क्योंकि यह प्रोग्राम कुछ समय पहले लॉन्च हुआ था या हम कहें कुछ साल पहले, लेकिन वर्तमान समय में इसकी जो प्रासंगिकता है, क्योंकि एक समय इसको बनाया गया था, उसके बाद अब किस तरह से इसके इम्प्लीमेंटेशन सामने आ रहे हैं, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो इससे पहले आपको एक जानकारी भी दे दें आगे बढ़ने से पहले कि Drishti IAS ने 2023 की परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए आईएएस की प्रीलिम्स परीक्षाओं के लिए एक सामान्य अध्ययन का कोर्स शुरू किया है जो कि लाइव ऑनलाइन मोड में शुरू किया गया है। इसके अंतर्गत आप दृष्टि लर्निंग ऐप में जाकर के इससे जुड़ी जो कक्षाएं हैं उनको लाइव देख सकते हैं और इसकी फीस भी अपने आप में बहुत कम है और इसमें एडमिशन्स की शुरुआत हो चुकी है और जो कक्षाएं हैं 28 अक्टूबर से शुरू हो जाएंगी। तो यहाँ पर दिए गए नंबर पर आप कॉल करके इससे जुड़ी हुई और भी जानकारियाँ ले सकते हैं और इस कोर्स का लाभ उठा सकते हैं ताकि आप जो आने वाला प्रीलिम्स की परीक्षाएं हैं उसके लिए ठीक तरह से अपने आप को तैयार कर सकें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। जो खबर है, खबर में दिया गया है Mission Karmayogi an attempt to change the face of civil services. तो सिविल सेवाओं का जो चेहरा है वह बदलने के लिए किस तरह से Mission Karmyogi प्रयास कर रहा है, इसके प्रयास किस तरह से देखने को मिल रहे हैं, किन किन बिंदुओं पर हम बात करेंगे ये भी देख लें। इसमें Mission Karmyogi को एक बार देखेंगे, किस तरह की अवधारणा लाई गई थी, क्या इसका उद्देश्य था, क्या इसका लक्ष्य है, क्या क्या इसकी विशेषताएं हैं, इसका स्ट्रक्चर किस तरह से डिजाइन किया गया है, इसमें क्या क्या चीज़ों को एक तरह से हम कहें शामिल किया गया है।
इसकी एक टाइमलाइन देखेंगे, जिस टाइमलाइन में इससे जुड़े हुए जो कुछ और प्रोग्राम शुरू किए गए हैं वो किस किस समय पर शुरू किए गए थे। निष्कर्ष में कुछ उदाहरणों का जिक्र करेंगे जिससे हम आज के समय में इसकी प्रासंगिकता को देख सकेंगे। कुछ सवाल शामिल करेंगे जैसे कि एक प्रीलिम्स का और एक मेंस का, जो आप सॉल्व करेंगे। यह विषय जो जुड़ता है प्रारंभिक परीक्षाओं के अंतर्गत सवाल बन सकता है और मेंस की परीक्षा में सिविल सेवाओं की भूमिका और सुशासन से ये सीधे सीधे जोड़ करके देख सकते हैं। जीएस पेपर टू वाले सेक्शन से जुड़ जाएगा। ठीक है, अब आगे बढ़े तो Mission Karmyogi को लेकर के प्रधानमंत्री जी का जो विजन है, एक बार हम उसको देखें कि उन्होंने क्या कहा है। इन्होंने कहा है कि mission Karmayogi is a new experiment of its kind in the direction of capacity building, यानी कि क्षमता निर्माण की दिशा में यह एक तरह का नया प्रयोग है Mission Karmyogi. ठीक है, क्या होगा इससे? Through this mission the government employees have to modernise their thinking approach and improve their skill set. तो इस प्रक्रिया के अंतर्गत जो सरकारी कर्मचारी हैं उनको अपनी सोच को आधुनिक बनाना होगा, अपने तरीकों को आधुनिक बनाना होगा और अपनी जो क्षमताएं हैं, अपना जो कौशल है उसको भी अपडेट करना होगा, आज के समय के हिसाब से जोड़ करके देखना होगा, क्योंकि वर्तमान समय डिजिटल तकनीक का है। तो डिजिटल युग में वो कैसे आज के समय की जो चुनौतियां हैं और जो सेवाएं हैं उनको ठीक तरह से हैंडल कर पाते हैं। और यही जो प्रक्रिया है उनको एक तरह का अवसर देगा कर्मयोगी बनने का। वो जितना अच्छे तरीके से काम करेंगे उतना ही अच्छे तरीके से उनकी स्किल्स को रिकॉग्नाइज किया जाएगा और उनको कर्मयोगी के तरीके से देखा जाएगा। कर्मयोगी का मतलब क्या हुआ? अपने कर्म के प्रति लगा हुआ निष्ठावान व्यक्ति एक तरह से। तो इस Mission Karmyogi को अगर हम आधिकारिक डेटा के हिसाब से समझें तो राष्ट्रीय सिविल सेवा क्षमता विकास कार्यक्रम इसको कह रहे हैं, यानी national programme for civil services capacity building NPCSCB। अब यहाँ पर सिविल सेवाओं में आप एक बार इस बात को लेकर के कंफ्यूज हो सकते हैं कि यहाँ पर केवल वे ही सिविल सेवा आएंगी जिन्हें हम आमतौर पर जानते हैं सिविल सेवा परीक्षा के नाम से, फिर वे सिविल सेवाएं जैसे आईएएस, आईपीएस, आईआरटीएस। तो इस तरह की सिविल सेवाओं को शामिल करने के अलावा यह जो प्रोग्राम है यह भारत के अंतर्गत जो सरकार के द्वारा चलाए जा रहे जो भी प्रोग्राम्स हो सकते हैं या सरकारी मशीनरी में शामिल जो भी कर्मचारी हैं, वरिष्ठ हो सकते हैं या न्यूनतम स्तर पर हो सकते हैं, उन सभी के स्किल्स को डेवलप करने के लिए, उन सभी को रणनीतिक रूप से तैयार करने के लिए और आपस में एक साथ जोड़ने के लिए इस प्रोग्राम को डिज़ाइन किया गया है, ताकि जनता तक जो सेवा है वह ठीक तरीके से पहुंचाई जा सके। तो सिविल सेवाओं में सुधार के फॉर्मेट के रूप में भी आप इसे देख सकते हैं। तो प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसको मंजूरी दी थी, मंजूरी दी गई थी दो सितंबर दो हज़ार बीस को। और आज के समय इस प्रोग्राम को चलते हुए काफ़ी समय हो गया है और इससे जुड़े हुए जो रिजल्ट्स हैं वो भी हमें देखने को मिलने लगे हैं। तो अगर कोई सवाल ऐसा बन जाए जिसमें इसके बारे में जानकारी लेते हुए फिर रिजल्ट्स की मांग की जाए तो आप इस आज के इस डिस्कशन से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें आपको समझने को मिल जाएंगी। तो अगर हम इसमें देखें कि कौन कौन से की फैक्टर शामिल हैं, क्या इसका विजन है, तो एक सिविल सेवक के अंतर्गत क्या क्या होना चाहिए, इस बात को जब सरकार ने देखा तो उन्होंने कुछ बातों को यहाँ शामिल किया है। जैसे उसको ट्रांसपेरेंट यानी कि पारदर्शी होना चाहिए, और साथ ही वह तकनीक के प्रति, एक तरीके से तकनीक को अपनाने के प्रति आगे बढ़ने वाला व्यक्ति होना चाहिए, तकनीक की उसके अंतर्गत स्वीकृति होनी चाहिए। दूसरा, वह क्रिएटिव होना चाहिए, रचनात्मक हो, कंस्ट्रक्टिव हो, इसी तरह इमेजिनेटिव हो और इनोवेटिव हो। इसके अलावा प्रोएक्टिव हो यानी सक्रिय हो, पोलाइट हो यानी विनम्र हो लोगों के प्रति, प्रोफेशनल हो अपने काम को लेकर के, प्रोग्रेसिव हो, ऊर्जावान हो और इनेबलिंग हो यानी कि जो सेवाएं हैं उनको जनता तक पहुंचा सके। ये एक, ये जो गुण है ये सिविल सेवक के अंतर्गत मांगे गए हैं या फिर एक तरीके से इनकी एक अपेक्षा की गई है कि किसी सिविल सेवक के अंतर्गत ये गुण होने चाहिए। अगर आप कोई उत्तर लिख रहे हैं तो तकनीकी रूप से इन शब्दों का इस्तेमाल जरूर कर सकते हैं ताकि उत्तर आपका ठीक तरह से लिखा हुआ दिखाई दे, साथ ही इस बात की नॉलेज भी वहां पर झलके कि आपने विषय को ठीक से समझा हुआ है। इसके उद्देश्यों की बात करें, उद्देश्य क्या है तो एक सिविल सेवक से उच्च गुणवत्ता मानकों वाली प्रभावकारी सेवा अदायगी प्राप्त हो सकेगी, ऐसा अनुमान है या फिर एक ऐसी अपेक्षा है। इसके अलावा कार्य संस्कृति में उनके परिवर्तन लाना इसके अंतर्गत तय किया गया है कि जो वर्क कल्चर है हमें उसको थोड़ा सा बदलना होगा। एक जो अप्रोच हमें दिखाई देती है कि सरकारी कार्यालय में बाबू बैठे हैं, उसको एक तरीके से इसी तरह से बोला जाता है कि बाबूजी बैठे हैं और फिर कार्य समय के घंटों के हिसाब से ही होगा, उनके अनुसार ही होगा। तो उस चीज़ को थोड़ा सा बदलना होगा आज के हिसाब से, क्योंकि तकनीक का युग है। ऐसे में फाइल्स को भी कैसे हम बदलें। जो प्रशिक्षण कार्यक्रम है वो अलग अलग डिपार्टमेंट के अलग अलग तो होते हैं, लेकिन एक तरीके से इस तरह से हमें देखने को मिलते हैं कि केवल उन्हीं तक ही सीमित रहते हैं, दूसरे विभाग को दूसरे विभाग के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल रही। तो इस चीज़ को थोड़ा सा तोड़ने की बात कही गई है और पूरी जो प्रक्रिया है उसको आपस में जोड़े जाने की बात है। इसके अलावा सार्वजनिक संस्थानों को मजबूत करना, सिविल सेवा क्षमता निर्माण के लिए आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करना, खास तौर से आज का समय जो ऑनलाइन का युग है, ऑनलाइन प्रक्रिया से जो सरकारी मशीनरी है उसको जोड़ना, सिविल सेवा क्षमता में रूपांतरणकारी बदलाव लाना और नागरिकों के लिए प्रभावकारी सेवाएं देना सुनिश्चित करना। विशेषताओं में और क्या है, एकीकृत सरकारी ऑनलाइन प्रशिक्षण कार्यक्रम, एक आई गॉट नाम का प्लेटफॉर्म इससे विकसित किया गया है, जो एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां पर क्षमता निर्माण से जुड़े कई सारे कार्यक्रमों को शामिल किया गया है, उसमें डाला गया है। इसके अलावा अभी तक ऐसा चलता था नियम आधारित यानी कि Role Based मानव संसाधन प्रबंधन से भूमिका आधारित प्रबंधन, यानी अभी तक कहते थे नियमों के आधार पर चलना है किसी भी सिविल सेवक को या फिर किसी भी मानव संसाधन को। अब क्या कहा गया है कि उसकी जो भूमिका हो सकती है, जिस भूमिका में वह सबसे उपयुक्त रूप से कार्य करता है, उसको उस भूमिका में लेकर के उससे काम कराया जाए। इसके अलावा ऑफ साइट सीखने की पद्धति से ऑन साइट सीखने की पद्धति पर जोर दिया गया है। ऑफ साइट मतलब कार्यालय में बैठ करके ही चीज़ों को पुस्तकों के ज्ञान के या कुछ अन्य रिपोर्ट्स के माध्यम से समझ रहे हैं। ऑन साइट सीखने की पद्धति, आप सीधे फील्ड पर जाइए, चीज़ों को देखिए, समझिए, उसके हिसाब से फिर आगे के प्रोग्राम बनाइए। इसके अलावा शिक्षण सामग्री संस्थानों तथा कार्मिकों सहित एक साझा प्रशिक्षण की बात, अभी हमने जो बात की कि अलग अलग इसमें एक शब्द इस्तेमाल किया गया है साइलोस।
साइलोस क्या होते हैं? अलग अलग चैम्बर एक तरीके से, इसका टेक्निकल टर्म है, थोड़ा सा मिसाइल वाले फॉर्मेट में ज़्यादा यूज़ होता है कि साइलोज में मिसाइल रखे हुए हैं। तो आप मान लीजिए अपना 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 एक क्षेत्र है जहाँ पर अलग अलग व्यक्ति अलग अलग हिसाब से कार्य कर रहा है अलग अलग कार्यालय कार्य कर रहा है, तो इनको क्या करेंगे, मिला देंगे आपस में कि एक दूसरे के बारे में भी उनको जानकारी हो, एक विभाग दूसरे विभाग के साथ डाटा साझा कर सके। इसके अलावा सिविल सेवकों को व्यवहारात्मक, कार्यात्मक और कार्य क्षेत्र से संबंधित जो दक्षताएं हैं उनको विकसित करने का अवसर देना, यानी कैपेसिटी बिल्डिंग की भी बात की गई है। बिहेवियरल हो सकता है, फंक्शनल हो सकता है। और सार्वजनिक प्रशिक्षण संस्थान, विश्वविद्यालय, स्टार्टअप और जो स्पेशलिस्ट हैं उस क्षेत्र के, इन सभी को एक साथ जोड़ना। इसमें जो कीवर्ड्स हैं उनको ध्यान में रखना है, नोट कर लीजिएगा, क्योंकि इनको आप लिखेंगे तो इससे उत्तर ज़्यादा अच्छा लिख लिख पाएंगे आप। इसके अलावा क्षमता विकास, विषय वस्तु निर्माण, उपयोगकर्ता फीडबैक और दक्षताओं की मैपिंग एवं नीतिगत सुधारों के लिए क्षेत्रों की पहचान। थोड़ा सा टेक्निकल लग रहा है, आसान कर लेते हैं कि क्षमता विकास, कैपेसिटी को बिल्डिंग बिल्ड करेंगे, उनके अंतर्गत जो भी विषय वस्तु बनानी है, किस तरह से कार्य किया जाना है उसको निर्मित करेंगे। जो इसके यूजर हैं वो इसका फीडबैक देंगे, उनकी कैपेसिटी से रिलेटेड कैपेसिटी को मैप किया जाएगा, यानी उसको दर्ज करेंगे कि किस तरह से इसका इसकी क्षमताओं में सुधार हो रहा है, और उसी से जुड़ी फिर नीतियों में सुधार करने के लिए जो क्षेत्र होंगे उनकी पहचान की जाएगी और उस पहचान के आधार पर फिर नीतियां बनाई जाएंगी। इसके अलावा जो एक आई गॉट प्लेटफॉर्म बनाया गया है उसके अंतर्गत जो डेटा मिलेगा हमें उसका विश्लेषण किया जाएगा और लगभग छियालीस लाख केंद्रीय कर्मचारी इसमें शामिल होंगे। और इसका जो बजट है 2020-21 से 2024-25 तक के लिए लगभग 510.86 करोड़ रुपए का इसमें खर्च आएगा। तो यहाँ पर ये एक फ्रंट पेज है उस वेबसाइट का आई गॉट जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं। इसमें आप देख पाएंगे कि learn and network with civil servant and subject matter expert across India. तो इसमें बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं, जैसे हमें पता चलता है कि 20 मिलियन भारतीय सिविल सेवक इसके अंतर्गत शामिल हैं। इसी तरह 100 से ज़्यादा मंत्रालय, डिपार्टमेंट यानी उनके विभाग और संस्थाएं इससे जुड़ी हुई हैं। यहाँ पर दिख रहा है 600 प्लस, 600 से ज़्यादा क्षमता निर्माण कार्यक्रम है, 100 से ज़्यादा इसमें कोर्सेस हैं। तो इन सभी चीज़ों का लाभ लेने के लिए इसका उपयोग किया जा रहा है। तो चूंकि इस प्लेटफॉर्म का निर्माण Mission Karmyogi के लॉन्च से पहले हो गया था, इसलिए कोविड के दौर में इसका ठीक ठाक उपयोग हमें देखने को मिला, जहां पर ऑनलाइन प्रोसीजर, ऑनलाइन जो हेल्थ वर्कर्स हैं उनको ट्रेनिंग मॉड्यूल इसके अंतर्गत, यानी जो ट्रेनिंग की सुविधाएं हैं वो प्रदान की गई थी। कुछ डेटा आता है, जैसे इससे लगभग तेरह लाख लोगों को ट्रेंड किया गया, उनतीस दशमलव एक लाख जो कोर्स हैं उसमें लोग शामिल हुए, कोर्स में इनरोल हुए, उन्नीस दशमलव एक लाख कोर्स पूरे किए गए और पंद्रह दशमलव एक लाख सर्टिफिकेट इसके अंतर्गत इशू किए गए। इसका एक एप्लीकेशन भी बना हुआ था, वेबसाइट भी बनी हुई थी। तो ये इसका एक बेसिक लाभ दिखाई देता है कोविड जैसे दौर में, और आने वाले समय में इसका डेटा और भी ज़्यादा अपडेट हो ही रहा है। अगर हम इसके संस्थागत ढांचे पर विचार करें कि संस्थागत ढांचे में कौन कौन सी इसकी प्रमुख संस्थाएं हैं, तो उसमें पहला हमें दिखाई देगा कि प्राइम मिनिस्टर एचआर काउंसिल, प्रधानमंत्री से जुड़ी हुई जो ह्यूमन रिसोर्स काउंसिल है वो महत्वपूर्ण है। इसकी एक एपेक्स बॉडी है, एक महत्वपूर्ण या फिर शीर्ष निकाय है। Cabinet secretariat coordination unit, capacity building commission यानी कि क्षमता निर्माण आयोग, और एक कर्मयोगी भारत एसपीवी नाम से एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी का भी निर्माण किया गया है। जो एप्लीकेशन हमने यहाँ पर बताए हैं उसको लेकर के ये उसको ओन करेगी, एक तरीके से उसका मालिकाना हक रखेगी और उन सभी चीज़ों को देखेगी। और थोड़ी सी जानकारी ले ले तो जो प्रधानमंत्री से जुड़ी हुई पीएमएचआरसी है यानी ह्यूमन रिसोर्स काउंसिल है, वो क्या करेगी, इससे जुड़े हुए जो भी रणनीतिक दिशा निर्देश हैं वो जारी करेगी और इस प्रक्रिया में जो भी सुधार हो सकता है उसके बारे में निर्देश देगी। इसमें प्रधानमंत्री के अलावा जो भी केंद्रीय मंत्री हैं उसमें चयनित केंद्रीय मंत्री, प्रमुख मुख्यमंत्री, विचारक, शिक्षाविद और जो भी ऑफिसर्स हो सकते हैं उनको शामिल किया जाएगा। इसके अलावा कैबिनेट सेक्रेटेरिएट कोऑर्डिनेशन यूनिट जो कि इससे जुड़ी हुई जो प्रोग्रेस है उसको मॉनिटर करेगी, उसको देखेगी कि कितना इससे आगे जाकर के निर्माण हुआ है। इसके अलावा जो क्षमता निर्माण कमीशन है वो क्या करेगा, ट्रेनिंग स्टैंडर्ड्स को डिसाइड करेगा कि किस तरह के मानक होने चाहिए, किस तरह की फैकल्टीज होनी चाहिए, कौन-कौन वहाँ पर शिक्षा देगा, संस्थाएं किस तरीके से एक दूसरे के साथ कार्य करेंगी। इसी तरह जो एसपीवी है हमने बात कर ली कि वो इस तरह के जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं उन पर ध्यान देगा। तो ये पूरा एक स्ट्रक्चर है जो इसके अंतर्गत बनाया गया है। अब इसका एक टाइमलाइन देख लें कि इसके पहले किस तरह से लॉन्च किया गया था। तो 2014 में डीओपीटी ने इससे जुड़ा हुआ एक क्षमता निर्माण फ्रेमवर्क लॉन्च किया था। आगे जाकर के 2017 में एक और कार्यक्रम लॉन्च किया गया कमिट नाम का, जिसका मतलब है comprehensive online modified modules on induction training for sub district level frontline functionaries. तो एक तरह का Online Training मॉड्यूल था ये, जिसके अंतर्गत उप जिला स्तर पर इसको शुरू किया गया था। इसके अलावा 2018 में आई गॉट प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया। अभी हमने पीछे जिसका एक पेज देखा, 2019 में पहला वर्धन आरंभ का लॉन्च किया गया था और 2020 में Mission Karmyogi को लॉन्च किया गया। ये इसकी एक बेसिक टाइमलाइन है। अब निष्कर्ष की बात करें, निष्कर्ष में हम कुछ उदाहरणों को देखेंगे ये किस तरह से लाभकारी हुआ है, आज के समय किस तरह से जो संस्थान है, जो भी संस्थाएं आपस में जुड़ पाई हैं। तो एक जैसे रेलवे कर्मचारी का अगर आप उदाहरण देखेंगे तो एक समय ऐसा था जहां पर उत्तर पूर्व भारत की बात करें या दक्षिण भारत की बात करें, जहां पर बाघ या फिर हाथियों वाला एरिया अक्सर रेलवे की चपेट में आ जाता था और रेल जब गुजरती थी तो वहां से कई सारे पशुओं की मौत हो जाती थी।
तो इस प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हुए फिर एक ये हल निकाला गया कि अब एक अंडरपास बनाया जाए और ताकि इन जीवों की जो लाइफ है उसको सुरक्षित किया जा सके। इसी तरह पुलिस विभाग के कई सारे यहाँ पर उदाहरण आपको देखने को मिलते हैं। पुलिस विभाग में कई सारे ऐसे ट्रेनिंग मॉड्यूल्स को शुरू किया गया जिसमें प्रमुख वरिष्ठ अधिकारियों के बाद जो निचले स्तर के अधिकारी या कर्मचारी हैं उनको भी ट्रेनिंग से जोड़ा गया ताकि वो इस बात को समझ सकें कि किस तरह से जनता के साथ अच्छा बिहेव किया जा सके। क्योंकि हमें अक्सर देखने को मिलता है कि जो फिल्में हैं, फिल्मों में पुलिस की छवि इस तरह से बना करके दिखाई जाती है कि वो घूस ले रही है या फिर गुंडों का सहयोग कर रही है या फिर असामाजिक तत्वों के साथ है। तो इस छवि को दरअसल बदलने के लिए ही इसमें ट्रेनिंग मॉड्यूल कई सारे जोड़े गए हैं। तो इसी में अगला एक हो सकता है एयरलाइंस से जुड़ा हुआ उदाहरण। अब आप एयरलाइंस में ये देख सकते हैं कि जो लोग इसमें मैनेजमेंट से जुड़े हुए हैं, तो ऐसे लोग जो एयर इंडिया जैसी किसी पीएसयू से जुड़ सकते हैं या सरकारी संस्थान के अंतर्गत जुड़े हुए हो सकते हैं, उनको फिर एक ट्रेनिंग सेशन दिया जाए कुछ समय के लिए निजी एयरलाइंस में जाकर के वो काम को देखें और काम को समझें। इससे क्या होगा, जो निजी और सरकारी संस्थानों के बीच में एक अंतर दिखाई देता है, एक वर्क कल्चर अलग-अलग तरह का दिखाई देता है, उसमें एक तरीके से क्षमता निर्माण हो सकेगा और सुविधाएं बेहतर हो सकेंगी, लोग एक दूसरे के साथ सीख सकेंगे। तो इससे जुड़ी हुई कई सारी वर्कशॉप भी आयोजित कराई जा रही हैं, ये इसका एक एग्जाम्पल है। इसमें एक अप्रोच का जिक्र है 70, 20 और 10। इसको अगर आप लिख देंगे किसी उत्तर में तो काफ़ी फर्क पड़ेगा इससे। 70 का मतलब क्या हुआ, एक कर्मचारी जो सीख रहा है वह 70% सीखता है अपनी नौकरी के दौरान, ठीक, अपनी नौकरी के दौरान जो उसको व्यावहारिक अनुभव होता है उस समय उससे वो सीखता है। 20% वो सीखता है किससे, अपने सहकर्मी के माध्यम से, अपने सहकर्मी के साथ 20% सीखता है। और 10% वो सीखता है इस तरह के कक्षाओं से जुड़े हुए शिक्षण कार्यक्रमों से। ये एक अनुमान लगाया गया है इस प्रोग्राम के अंतर्गत। तो इस अप्रोच के साथ चीज़ों को यहाँ पर डेवलप किया गया है कि किस तरह से कौन सा कर्मी कितना सीख पाएगा। तो क्रॉस लर्निंग भी एक अच्छी अप्रोच है इसमें, कि एक दूसरे के साथ सीखना। इसके अलावा सार्वजनिक और निजी क्षेत्र एक साथ आ सकते हैं, कई सारी ऐसी कहानियां निकल करके आ सकती हैं जो किसी दूसरे व्यक्ति को इस बात के लिए प्रेरित कर सकती हैं। जैसे रेलवे की ही एक कहानी यहाँ पर ट्वीट के माध्यम से देखने को मिली थी, जहाँ पर किसी रेलवे टीटी ने अपनी सीट उस महिला को दे दी जो गर्भवती थी, और चूंकि उस समय उनकी जो टिकट थी वेटिंग में रही होगी और कोई भी सीट खाली नहीं थी, तो ये इस समय कहा गया कि ये कर्मयोगी व्यक्ति है। कर्मयोगी का मतलब जो अपने काम के प्रति बहुत ज़्यादा निष्ठावान है और लोगों के जो मजबूरियां हैं, जो उनकी स्थितियां हैं, उसको समझ पा रहे हैं। तो टीम इंडिया की भावना यहाँ पर बनाए जाने की बात कही गई इस पूरे प्रोग्राम के अंतर्गत, और इस तरह के उदाहरण इस प्रोग्राम की प्रोग्रेस को दिखाते हैं। चलिए अब बढ़े सवाल की तरफ। सवाल क्या कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Mission Karmyogi को सितंबर 2020 में लॉन्च किया गया था। दूसरा, इसके अंतर्गत केवल उच्च स्तर के सिविल सेवकों को प्रशिक्षण कार्यक्रम से जोड़ा गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है? केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर ना तो एक और ना ही दो। तो कमेंट सेक्शन में आपको जल्दी से इसका जवाब देना है कि क्या इसका सही उत्तर है। एक प्रश्न मेंस का ले लें। Mission Karmyogi क्या है? अपनी शुरुआत के बाद से यह प्रोग्राम सिविल सेवकों के क्षमता निर्माण में कितना योगदान दे सका है, चर्चा कीजिए। 150 शब्दों में आप इसकी बेसिक जानकारी देते हुए जो प्रमुख बिंदु हमने यहाँ पर चर्चा किए हैं उनके बारे में लिख सकते हैं। तो कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइएगा कि यह प्रोग्राम आपको कैसा लगा है, आपको इससे कितना सीखने को मिल रहा है। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य बहुत महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक पढ़ते रहिए। शुक्रिया।